नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, विद्यालय नेतृत्व विकास कार्यक्रम का तीसरा कोर्स दीक्षा पोर्टल पे उपलब्ध हो चुका है। ये कोर्स आपको 20 मार्च से पहले पहले कंप्लीट करना है। आज की इस वीडियो में इस कोर्स के बारे में हम जानेंगे कि किस तरह से इस कोर्स को हम शुरू करें और इसके साथ साथ पूरी डिटेल आपको वीडियो के अंतर्गत मिल जाएगी कि किसको ये कोर्स पूरा करना है, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। साथियों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video WhatsApp ग्रुप और informative video Telegram ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। साथियों, जो आपका विद्यालय नेतृत्व विकास कार्यक्रम है, इसके दो कोर्स आप पहले कंप्लीट कर चुके हैं और अब तीसरा कोर्स हमारा आ चुका है। इसके बारे में स्कूल शिक्षा महानिदेशक का आदेश आया है, देख लेते हैं क्या आदेश आया है। विद्यालय नेतृत्व विकास कार्यक्रम का तृतीय दीक्षा कोर्स सभी SRG, ARP एवं प्रधानाध्यापक और प्रधानाध्यापिकाएं ध्यान दें। तो ये कोर्स जो है सभी SRG को करना है, सभी ARP को करना है और जितने भी प्रधानाध्यापक या प्रधानाध्यापिकाएं हैं उन सभी को ये कोर्स करना है। मिशन प्रेरणा के अंतर्गत सभी परिषदीय प्रधानाध्यापकों ओब्लिक प्रधानाध्यापिकाओं के नेतृत्व क्षमता वर्धन हेतु एक विशेष कार्यक्रम स्कूल लीडरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम संचालित किया जा रहा है। इस संबंध में तृतीय कोर्स अब दीक्षा पोर्टल पे उपलब्ध है। जो तीसरा कोर्स है वो आपका दीक्षा पोर्टल पे आ चुका है। इस कोर्स से संबंधित निम्नलिखित जानकारी है। क्या-क्या जानकारी है? नंबर एक, मॉड्यूल कोर्स को पांच भागों में विभाजित किया गया है, यानी टोटल कोर्स आपका पांच भागों में विभाजित है, जिसमें इंटरेक्टिव पीपीटी और दो सहयोगी दस्तावेज हैं, यानी टोटल पांच है, जिनमें से तीन आपकी पीपीटी है और दो उसके सहयोगी दस्तावेज है। कुल कोर्स की अवधि आपकी 30 मिनट है। कोर्स के पश्चात दिए गए अंतिम मूल्यांकन प्रश्नों के उत्तर देने पर ही संपूर्ण कोर्स माना जाएगा। यानी कोर्स में जो आपका, जैसे ही आप कोर्स को कंप्लीट करेंगे तो उसके अंत में प्रश्नोत्तरी दी गई है, उस प्रश्नोत्तरी को करने के बाद आपका कोर्स कंप्लीट माना जाएगा। यह कोर्स सभी SRG, ARP और सभी प्रधानाध्यापकों के लिए अनिवार्य है, सभी को यह करना है।
इस कोर्स को 20 मार्च से पहले हर जनपद में पूरा करना है। आपको ये कोर्स 20 मार्च से पहले हर जनपद में पूरा करना है और दीक्षा प्लेटफार्म पर कोर्स इस लिंक पर उपलब्ध है। आपको ये लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पे क्लिक करके आप इस कोर्स को स्टार्ट कर सकते हैं। कोर्स को संपूर्ण करने के बाद सभी SRG, ARP एवं प्रधानाध्यापक ओब्लिक प्रधानाध्यापिकाएं अपना सर्टिफिकेट ग्रुप पर साझा करें। मानव सम्पदा इंटीग्रेशन यदि नहीं हुआ है, सबसे पहले आपका मानव सम्पदा पोर्टल दीक्षा पोर्टल से इंटीग्रेशन होना चाहिए। वैसे तो अब सभी का हो चुका है, लेकिन कुछ जो नए प्रधानाध्यापक बने हैं या किसी स्कूल में ऐसे में पहुंच गए हैं जहां पर पहले से कोई नहीं था तो उनको चार्ज मिल गया, तो उन्हें सबसे पहले मानव संपदा को दीक्षा पोर्टल से इंटीग्रेट करना होगा। तो इस वीडियो की मदद से आपको एक वीडियो दी, दी गई है, इस वीडियो की मदद से अपने कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये आदेश दिए हैं आज्ञा से महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश। तो साथियों, इस कोर्स का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप कोर्स को स्टार्ट कर सकते हैं। और इस कोर्स की प्रश्नोत्तरी से संबंधित वीडियो मैं जल्द ही उपलब्ध करा दूंगा, आप उसका इंतजार कीजिए। तब तक आप इसको कोर्स को स्टार्ट कर लीजिए। जैसे ही मैं इसकी वीडियो बनाता हूं तो आप उस वीडियो की मदद से आप अपने कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। तो साथियों, आज की वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो पे कमेंट्स कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।